नमस्कार दोस्तों, जय FUTURE_MAKER, एक बार फिर आपका अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज डेट है उनतीस नौ दो हज़ार अठारह कि उनतीस सितंबर दो हज़ार अठारह। तो आज हम बात करेंगे आज की रिपोर्ट में क्या बताया है, क्या हुआ है, FUTURE_MAKER की लाइफ में क्या चल रहा है क्या नहीं, और कब तक सीएमडी श्री राधेश्याम जी को बेल मिलेगी और कब कंपनी फिर से दोबारा FUTURE_MAKER लाइफ केयर लिमिटेड दोबारा से अपना कार्य शुरू करेगी और कंपनी को कब क्लीन चिट मिलने जा रही है। तो दोस्तों इसके बारे में बात करेंगे हम पूरी, जो वकील साहब ने बताया उसके बारे में बताएंगे कि कब से कब हो जाएगी बेल, फाइनल डेट उन्होंने बता दी है। दूसरा बात दोस्तों, अगर आप चैनल पे पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तथा बेल आइकन को जरूर दबा लें और वीडियो को लाइक शेयर भी जरूर कीजिए, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक हमारी वीडियो पहुँचे। दोस्तों अब बात करते हैं कंपनी की नेक्स्ट डेट के बारे में। नेक्स्ट डेट जिस दिन भी होगी वो ऐतिहासिक दिन होगा, क्योंकि कंपनी के वकील ने बताया है कि जो तीन केस थे वो तीनों केस लगभग फाइनल हो चुके हैं, हो जाएंगे, क्योंकि एक केस था वो फाइनल हो चुका है, जो तेलंगाना कोर्ट में केस था, जो तेलंगाना से, अ, शिकायत करता थे, उनका केस फाइनल हो चुका है, क्योंकि उसमें उन्होंने, अ, जो एलिगेशन लगाया था चिटफंड घोटाले का, वो चिटफंड घोटाले को, अ, कोर्ट ने खारिज करते हुए बताया कि कंपनी प्रोडक्ट बेस है, कंपनी ने चिटफंड का के तरीका कोई भी नहीं अपनाया, क्योंकि कंपनी प्रोडक्ट अपना सेल करती है और प्रोडक्ट के थ्रू डिस्ट्रीब्यूटर को, अ, उसके साथ अटैच करती है और उसको रोज़गार देती है और अपने, अ, अच्छे भविष्य के लिए रोज़गार देती है, जिससे कि वो पैसा कमाए और अपने, अ, भविष्य को सुनिश्चित करे। जो चिटफंड का मामला है वो अभी तक साफ हो चुका है कि कंपनी पे चिटफंड का कोई भी एलिगेशन नहीं है। दूसरी तरफ जो कंपनी के एडवोकेट है श्री वर्धन, वर्धन जी, उन्होंने भी ये फाइनल कर दिया है कि नेक्स्ट डेट में कंपनी के सीएमडी श्री राधेश्याम जी को जो बेल है वो मिल जाएगी। दोस्तों पिछली डेट में बेल इस कारण नहीं मिली थी क्योंकि जो कोर्ट में सुनवाई थी वो एक केस की हुई थी, और जब कोर्ट में सुनवाई होती है, जब तीन जो जितने भी केस लगे हैं उनके केस की सुनवाई होने के बाद, बहस पूरी होने के बाद ही बेल मिलती है, इसके कारण उनकी बेल को रोक दिया गया था। तो दोस्तों अब जल्द ही हम आशा करते हैं कि नेक्स्ट हियरिंग में जैसे ही हियरिंग कंप्लीट होती है तो उसमें बेल मिलने के लगभग 101% चांस बन चुके हैं, क्योंकि कंपनी के ऊपर जो भी केस है सभी का चिटफंड का केस लगा हुआ है। और जो हिसार हरियाणा के दो केस हैं, एक हिसार का एक फतेहाबाद का, वो भी चिटफंड के केस के थ्रू लगा रखा है कि चिटफंड का घोटाला हुआ है सबसे बड़ा। तो ले, लेकिन सुप्रीम जो कोर्ट ने है, तेलंगाना कोर्ट ने ये पहले कोर्ट तेलंगाना कोर्ट ने पहले ही डिसाइड कर दिया था कंपनी ने चिटफंड का कोई घोटाला नहीं किया, वो सिर्फ प्रोडक्ट बेस है। दोस्तों कंपनी के पास सभी डॉक्यूमेंट लीगल है और वो प्रशासन का पूरा सहयोग कर रही है, जितनी भी जांच है उसमें कम्प्लीटली सहयोग कर रही है, जिस कारण की कंपनी ने अभी तक, अ, जो अपना काम किया है वो पूरी डिटेल के साथ किया है और पूरी की पूरी जो डिटेल है उनके पास रखी हुई है और वो अपना कार्य आसानी से कर रहे थे। दूसरी बात है, कंपनी के बुरे दिन हर कंपनी के आते हैं, तो ये लगभग थोड़े दिन की बात है, ये बादल है जो कंपनी के ऊपर लगे हुए वो छट जाएंगे जल्दी और फिर से एक नए सूर्य का उदय होगा और कंपनी फिर से पूरे विश्व में अपना कार्य करेगी।
इसके साथ ही दोस्तों एक और बात बता देते हैं, जो कंपनी के साथ जो धोखा हुआ है उसके पीछे जितने भी जालसाजिश है, जो कंपनी को क्लीन चिट मिलने के बाद सभी का पता लग जाएगा और सभी का पर्दाफाश हो जाएगा कि किसने क्या किया था। क्योंकि ये तो हर बार की डिटेल होती है कि जब भी कोई होता है, कांड होता है, बड़ा कांड होता है, उसके बाद कुछ समय बाद पता लगता है कि इसके पीछे मंशा क्या थी, कंपनी को फेल करने की मंशा है या कंपनी को बर्बाद करने की या जो भी है, कंपनी की इमेज डाउन करने की मंशा होती है, वो सब उसके बाद पता लग जाएगा। पता नहीं किस किसकी ये चाल थी, किस किसने ये चाल खेली है कि इसके ऊपर केस लगा दो और कंपनी बंद हो जाएगी। क्योंकि जो कंपनी है इतनी इतने कम समय में इतनी बड़ी बन गई थी, इतनी इतना इसका जो ग्रोथ हुआ था, दूसरी कंपनियों को ये अच्छा नहीं लगा और वहाँ से ये जो खेल शुरू हुआ था और उन्होंने एलिगेशन लगाना शुरू कर दिया और जो कोर्ट में बात पहुँच गई और कोर्ट के कोर्ट के थ्रू ये कंपनी का मामला इतने दिन रुक गया। अब बात करते हैं FUTURE_MAKER कंपनी के सीएमडी श्री राधेश्याम जी, जिन्होंने एक ही नारा दिया था कि जो मैं करना चाहता हूँ, मैं बस यही करना चाहता हूँ कि हर घर रोजगार हो, जो भी भूखा प्यासा सोए वो भूखा प्यासा ना सोए, और जो है पानी की संस्थाएं हैं, जो रोटी बैंक है या फिर जो भी इन्होंने संस्थाएं शुरू की है, वो मानवता की भलाई के लिए कार्य कर रही है, न कि खुद की भलाई के लिए। और उन्होंने एक और अच्छी बात की कि जब तक मेरा खून का एक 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 बूंद रहेगा, मैं कंपनी के साथ रहूँगा और कंपनी के साथ दूंगा और कंपनी के साथ कार्य करूंगा। कंपनी मेरे से नहीं, कंपनी डिस्ट्रीब्यूटर से है और डिस्ट्रीब्यूटर के कारण ही कंपनी चल रही है, मेरे से कुछ नहीं होने वाला। जो कंपनी चला रहे हैं वो डिस्ट्रीब्यूटर चला रहे हैं, मैं नहीं चला रहा, उन्होंने ये बात भी कही है। तो दोस्तों इस तरह की सीएमडी की सोच को हम सलाम करते हैं, जो कंपनी के हर वक्त और अब भी अपील कर रहे हैं कि कोई भी किसी के साथ कोई अभद्र व्यवहार ना करें, क्योंकि कंपनी जल्दी शुरू हो जाएगी। जैसे ही कंपनी शुरू होती है सभी का पे आउट शुरू हो जाएगा और सभी को जितना भी पे आउट रुका है वो फिर से शुरू हो जाएगा। जो तीन डेट डिसाइड थी उसी के थ्रू हो जाएगा। तो दोस्तों हम आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जय FUTURE_MAKER लिखना ना भूलें। जय हिंद दोस्तों, जय भारत, आपका दिन शुभ।